फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं jaiprakash power ventures limited की। jaiprakash power ventures limited में आज शानदार तेजी तो बनी, लेकिन अपर सर्किट नहीं लगा। और ये जो तेजी बनी, क्या ये लगातार जारी रहने वाली है या फिर वापस गिरावट हो सकती है? तो फ्रेंड्स, बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है पावर सेक्टर के लिए। एक खुशखबरी है जिसको हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। दूसरी तरफ jaiprakash power ventures ने अपनी शेयर होल्डिंग पैटर्न को रिलीज कर दिया है। अब किसकी होल्डिंग कितनी है, चाहे डीआई हो या फिर एफआई हो या फिर वो ऐसे इन्वेस्टर जो इंडिविजुअल इन्वेस्टर है, उन सबकी होल्डिंग आपको पता चल जाएगी। तो किसने कितना निवेश किया है वो सारी जाते जानकारी हमको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करने को मिल जाएगी। साथ में क्या पावर सेक्टर में ऐसे ही तेजी जारी रहने वाली है या फिर आगे जाके वापस गिरावट हो सकती है, तो इन सारी संभावनाओं को तलाशेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, कारोबार की बात करें तो स्टॉक ओपन हुआ 8.20 पर, हाई बनी 8.40 की और लो है 7.80 पर। अंत में 8.35 पर क्लोजिंग रही, यानी ऊपर की तरफ ही क्लोजिंग है। 3.73% की तेजी देखने को मिली। तो सर्किट खुल गया था लेकिन फिर भी तेजी अच्छी थी। यहाँ पे अगर हम jaiprakash power ventures के परफॉर्मेंस को अगर देखें तो पिछले छः महीने पहले यानी 28 अक्टूबर 2021 को इसकी प्राइस 4.40 के आसपास थी। तो उस लेवल से आप देखोगे तो लगभग दुगना फिलहाल प्राइस है, काफ़ी अच्छा रिटर्न मिल रहा है। यानी जिसने भी छः महीने पहले निवेश किया होगा उसको उसकी रकम का दुगना रिटर्न मिल रहा है फिलहाल। इसकी हाई भी थी लगभग ग्यारह रुपये के आसपास गई थी, यानी आप देखोगे तो इंट्राडे में ये 12 जनवरी 2022 को 11 के आसपास गया था। उस लेवल से अभी स्टॉक काफ़ी नीचे है। फ्रेंड्स, अगर वॉल्यूम को देखें तो बीएसई में आज one crore fifty two lakh twenty nine thousand का वॉल्यूम हुआ, सामने sixty seven lakh sixty nine thousand की डिलीवरी उठाएगी। डिलीवरी का percentage forty four point four five percent है। बात अगर एनएससी की करें तो eight crore fifty five lakh sixty four thousand का वॉल्यूम हुआ, सामने two crore seventy nine lakh ninety eight thousand की डिलीवरी उठाएगी। डिलीवरी का percentage thirty two point seven two percent है। अगर वॉल्यूम को एनालिस करें तो पिछले एक महीने पहले इसका सेवन करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले ट्वेल्व करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम था, कल बहुत ही भारी ट्वेंटी फाइव करोड़ रुपीज़ का हमें वॉल्यूम देखने को मिला। आज वॉल्यूम में कमी जरूर आई, यानी टेन करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम रहा, लेकिन फिर भी बाजार में वॉल्यूम के मामले में नंबर फोर पे था, तो काफ़ी अच्छा वॉल्यूम हुआ। इसकी अगर परफॉर्मेंस हम देखें तो two point eight zero fifty two week का लो है, eleven point one five fifty two week high है, फिलहाल स्टॉक एट पॉइंट टू फाइव के आसपास है। यहाँ पे अब कंपनी ने अपनी शेयर होल्डिंग पैटर्न को रिलीज कर दिया। जैसे कि आपको पता ही होगा, पिछले दिनों प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग को कम किया और इसके पीछे वजह थी कि उन्होंने अपने लेंडर्स को उन पैसों को चुकाया जो उनकी होल्डिंग बेच के मिले। तो एक तरह से ईमानदार कोशिश की गई कंपनी की तरफ से, वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द उनके जो भी लेंडर्स हैं उनका कर्ज को कम किया जाए और एक ईमानदारी बताई उन्होंने और एक भरोसा कायम किया जाए लेंडर्स के बीच में, तो इसीलिए उन्होंने अपनी होल्डिंग को कम किया। तो फिलहाल जो भी इनकी होल्डिंग है प्रमोटर की वो 24% की है, तो 2% की होल्डिंग उन्होंने अपनी कम की है।
अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात निकल के आ रही है, जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर है उनकी होल्डिंग यहाँ पे 1.20 निकल के आ रही है जो लेटेस्ट फिलहाल है। और दूसरे जो इंस्टीट्यूशन बायर्स की 21.74% की होल्डिंग है टोटल, जिसमें केनरा बैंक मुंबई की 2.44% की होल्डिंग है। फिर आईसीआईसीआई बैंक की बहुत बड़ी होल्डिंग है, इसमें 9.97% की होल्डिंग लेकर रखी हुई है आईसीआईसीआई बैंक ने। और आप उसके बाद देखोगे तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है जिनकी 3.67% की होल्डिंग है। फिर यूको बैंक की होल्डिंग यहाँ पे 1.23% है। और यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी ने भी होल्डिंग लेकर रखी है, जिसमें एलआईसी की होल्डिंग है 1.38% की। तो अच्छी खासी होल्डिंग आप देख लो कि बड़ी बड़ी बैंकों ने भी होल्डिंग लेकर रखी है और एलआईसी की भी अच्छी खासी होल्डिंग है। इससे तो एक बात समझ में आ रही है कि बड़े फंड हाउस विश्वास कर रहे हैं jp power पे। यहाँ पे ऐसे इन्वेस्टर उनकी होल्डिंग 2 लाख रुपए से नीचे है तो ऐसे 20.64% है और जिन्होंने 2 लाख से ऊपर की होल्डिंग लेकर रखी है वो 20.75% है। फ्रेंड्स, यहाँ पे होल्डिंग से एक बात तो समझ में आ रही है कि काफ़ी अच्छा निवेश किया हुआ है, बड़े फंड हाउस का भी है और एफआई का भी निवेश है jp power में बना हुआ है। एनबीएफसी रजिस्टर्ड जो आरबीआई है उनकी होल्डिंग यहाँ पे करीब 0.05% की है। साथ में जो एम्प्लॉय ट्रस्ट है उनकी होल्डिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी 0.11% की। बाद में बॉडीज कॉर्पोरेट की होल्डिंग यहाँ पे आपको 3.87% देखने को मिलेगी। फिर एक कंस्ट्रक्शन कंपनी है महाभद्रा, उनकी यहाँ पे 1.74% की होल्डिंग है। और फिर नॉन रेजिडेंट इंडियन जिनको एनआरआई कहते हैं हम, 0.67% की होल्डिंग उन्होंने भी ली हुई है। और यहाँ पे आप देखोगे तो ट्रस्ट है जो इनका ट्रस्ट बना हुआ है जीपीवीआई ट्रस्ट, जो नरेश चंद्र तल इनके थ्रू है। ये जेपी ग्रुप का ही ट्रस्ट है जिसके पास 5.02% की अलग होल्डिंग है। फिर क्लियरिंग मेंबर की होल्डिंग 0.29 है और आईईपीएफ की होल्डिंग 0.03% की है। तो ये टोटल होल्डिंग निकल के आ रही है शेयर होल्डिंग पैटर्न। इससे एक बात समझ में आ रही है कि यहाँ पे अच्छा खासा निवेश एफआई का तो है ही, लेकिन साथ में यहाँ पे इंस्टीट्यूशनल बायर भी बहुत मजबूत है और लगभग 10% की होल्डिंग यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक की है, जो इसके लिए एक बहुत बड़ी बात है। फ्रेंड्स, यहाँ पे jp power की मजबूती इसी से दिख जाती है कि यहाँ पे अच्छी खासी होल्डिंग बड़े फंड हाउस ने यहाँ पे लेके रखी हुई है। अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात निकल के आ रही है कि गवर्नमेंट की तरफ से एक बड़ा निर्णय लिया गया है, यानी सरकार चाहती है कि जो भी बिजली विभाग है उनमें एक रिफॉर्म किया जाए, यानी नया इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाए ताकि जो बिजली वेस्ट जाती है, जो लीकेज होता है उसको रोका जाए, यानी एक तरह से नया पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाए जिसके लिए बहुत ज़्यादा फंड की जरूरत होगी। तो सरकार उनको 28,204 करोड़ भी देने जा रही है पावर सेक्टर के रिफॉर्म्स के लिए। तो ये एक तरह से नई पूरी व्यवस्था की जाएगी जिसकी वजह से जहाँ पर भी लीकेज होगा उसको रोका जाएगा और एक नई व्यवस्था की जाएगी जिससे बिजली का कम से कम इस्तेमाल हो और जहाँ पे बिजली की ज़रूरत ज़्यादा हो वहाँ पे बिजली ज़्यादा पहुँचे और जहाँ ज़रूरत ना हो उसके हिसाब से उसको बिजली को कम किया जाए, यानी कुल मिला के सबको बिजली मिले और बिजली का वेस्टेज बिल्कुल ना जाए। तो इस योजना के तहत कम से कम twenty eight thousand two hundred four crore rupees का फंड देने जा रही है और इसके लिए जो पात्र है वो 10 स्टेट, उसमें आंध्र प्रदेश है, आसाम, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, उड़ीसा, राजस्थान, सिक्किम, तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश, इन कंपनियों को इसमें शुमार किया गया है। सॉरी, इन स्टेट को इसमें शुमार किया गया। तो ये जो दस स्टेट है इनको इस ये रकम मिलने वाली है और वो अपनी इन रकम के माध्यम से इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट में रिफॉर्म लाएंगे और उससे जो बिजली की जो खपत है उसको सुचारू रूप से चलाया जाएगा। यानी एक तरह से जो इस समय वेस्टेज हो रही है बिजली की वो नहीं हो पाएगी और एक नया पूरी टेक्नोलॉजी डेवलप की जाएगी। तो बहुत बड़ा एक रिफॉर्म आने वाला है और इसकी वजह से आने वाले समय में जो बिजली की जो कटौती की समस्या है उससे छुटकारा मिल जाएगा। फ्रेंड्स, अगर हम jp power की बात करें तो इसने लोगों को अच्छा खासा रिटर्न दिया है। पिछले पाँच साल के हिसाब से इसने सेवेंटी परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। थ्री ईयर के हिसाब से two hundred sixty six percent का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। वन ईयर के हिसाब से one hundred fifty seven percent का पॉजिटिव रिटर्न है, लेकिन थ्री मंथ के हिसाब से two point three seven percent की अभी भी गिरावट है। वन मंथ के हिसाब से seventy point eight six percent का पॉजिटिव रिटर्न है। वन डे के हिसाब से two point four eight percent का पॉजिटिव रिटर्न है। तो आप देखो कि पिछले पाँच साल में पॉजिटिव रिटर्न लगातार दिया है, लेकिन अभी थ्री मंथ के हिसाब से अभी भी इसमें करीब two point three seven percent की डाउन देखने को हमें मिल रही है। यहाँ पे कम्युनिटी सेंटिमेंट स्टॉक के साथ बना हुआ है। 94 परसेंट बाय की कॉल है, 3 परसेंट सेल की कॉल है, 3 परसेंट होल्ड की कॉल है। तो लोगों का रुझान तो स्टॉक की तरफ बना हुआ है। एक बार इसके पिवोट लेवल को भी चेक कर लेते हैं। यहाँ से अगर स्टॉक स्लिप होता है तो 7.68 पर फर्स्ट सपोर्ट है, ये सपोर्ट टूटा तो 7.32 तक स्टॉक जा सकता है। तीसरा सपोर्ट जो निकल के आ रहा है वो 6.93 का है। ऊपर की तरफ मूव करने पे जो टारगेट निकल के आ रहा है 8.43 का फर्स्ट टारगेट है, इसको ब्रेक करते ही 8.82 तक स्टॉक जा सकता है। तीसरा 8.18 का टारगेट है। तो तेजी में ये नौ को का पार कर सकता है, लेकिन गिरावट तो फिर से सात के नीचे जा सकता है। वैसे फिलहाल यहाँ पे थोड़ा सा दबाव बना हुआ है स्टॉक के अंदर, हो सकता है कि आगे जाके इसमें गिरावट भी हो। अगर आपको सिर्फ शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है, आप, आपको अच्छा खासा प्रॉफिट मिल रहा है तो प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करें, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बने रहे। ये वाकई में एक बड़ा मल्टीबैगर स्टॉक है, क्योंकि जिस तरह से इनके प्रमोटर ने एक बड़ी डिसीजन ली, उन्होंने अपने लेंडर्स को कर चुका है, उससे एक बात समझ में आ रही है कि वाकई कंपनी ईमानदार है। साथ में कंपनी ने जो रिजल्ट पेश किया क्वार्टर थ्री का बहुत ही बेहतरीन है। इस बार क्वार्टर फोर आने वाला है, लगता है आंकड़े उससे भी शानदार आएंगे, तो फिर यहाँ पे लंबी तेजी बन सकती है। तो निवेश बनाए रखें, आने वाले समय आपको डेफिनेटली मल्टीबैगर बनेगा, क्योंकि 2030 तक यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि कोल की डिमांड लगातार बढ़ती रहेगी, तो थर्मल पावर प्लांट का कामकाज वैसे ही तेजी से आगे बढ़ेगा। तो निवेश बनाए रखें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.